ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय।
प्रणाम, ओम नमः शिवाय, जय श्री राम। परम आदरणीय प्रिय श्रोतागण, श्रोता बनना, सुनना श्रावण मास का सबसे बड़ी उपदेश है, संदेश है। और इस समय अपने आप को समझना, अपने आप को भगवान की जो गंगा की धारा, भक्ति की धारा बह रही है, इस श्रावण मास में अपने आप को गोता लगा करके पवित्र बनाने का पूरा पूरा समय मिला है। और आज हम भक्त और भगवान के बीच में जो रिश्ता है, जो नाता है, जो संबंध है, उसके बारे में बात करेंगे। भक्त उसको कहा गया जो सत्य और असत्य का पहचान कर ले। भक्त उसको कहा गया जो सांसारिक सुख और आत्मीय सुख का पहचान कर ले, उसको भक्त कहते हैं। और भगवान वो हैं जो कबीरदास जी बहुत सुंदर वाणी कहते हैं कि मो को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो सदा तेरे पास रे। कि भगवान मुझ में है, तुझ में है, सब में है, मुझ में राम तुझ में राम, सब राम समाया, कण कण में भगवान वास करते हैं। भगवान उनको कहा गया परमात्मा, निराकार साकार रूप में ले भगवान का हर एक रूप है शंकर भगवान का। रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने बहुत सुंदर वाणी से कहा कि राम भक्ति चिंतामणि सुंदर, बसही गरुड़ जाकर उर अंदर, परम प्रकाश रूप दिन राती, नहीं कछु चाहिए दिया घृत बाती। भगवान की भक्ति, भगवान की आराधना, पूजा पाठ बाहर में भी करें, हस्तक्रिया से भी करें, कर्म से भी करें, लेकिन साथ साथ अपने अंदर में भी करें। मंदिर जहां पर हम जाकर के पूजा करते हैं अपने गांव में, उसको कहते हैं शिवालय या देवालय कहते हैं। जब शब्द आया मंदिर, तो माने कि मंदिर में जो दीर है, अंदर में जो दीर, दीर कहते हैं प्रकाश को, अंदर में जो प्रकाश है उस प्रकाश को पहचाने, उस मन की जगह में जाएं, वह यात्रा तीर्थ यात्रा हुआ। अभी हम श्रावणी में हम पद यात्रा कर रहे हैं, लेकिन एक यात्रा कहें तीर्थ यात्रा, जो अंदर की यात्रा है, आत्मीय यात्रा है। अपने अंदर में जा करके अपने भगवान का दर्शन करें। उस जगह इतना प्रकाश है, इतना दीर है कि नहीं कछु चाहिए दिया घृत बाती, न दिया न घृत और न बाती की जरूरत है। बस एक भक्त अपने भगवान के प्रति वह पहचान, सिर्फ मानना नहीं है भगवान को, जानना है। और कब जानेंगे? यही समय है।
मनुष्य योनि हमें मिला है। मनुष्य योनि अनमोल रे, माटी में न डोल रे, अब जो मिला है फिर न मिलेगा, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं रे। मनुष्य जन्म भगवान ने सोच समझ करके दिया ताकि हम इस जन्म में अपने प्रभु का दर्शन करें, अपने मालिक की दर्शन करें, अपने आत्मा और परमात्मा का हम मिलन कराएं। इसको कहते हैं आत्मीय सुख। सी विष्णु पुराण में नारद जी ने प्रश्न किए थे भगवान से कि प्रभु मैं आपकी कहाँ पूजा करूं, कहाँ जा करके मैं आपका दर्शन करूं, मालिक आप मुझे बताएं। विष्णु पुराण में श्री नारायण जी कहते हैं कि ना अहम वसामि वैकुंठे ना हम वसामि योगी हृदयम यत्र भक्ता गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद। कि हे नारद, ना ही मैं कैलाश में बैठता हूँ, ना ही मैं वैकुंठ में रहता हूँ, ना ही मैं योगियों के शरण में रहता हूँ। यत्र भक्ता गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद, जहां पर मेरे भक्त मुझे पुकार।